जगदनन सिंग ने पत को छोड़ने का मन बना लिया है। सिर्फ यही नहीं उन्होंने 2015 के बिहार विधान सबा चुनाओं में जीत हासिल की। इसी के साथ 2019 के लोकसबा चुनाओं में उन्होंने दरबंगा से चुनाओ लड़ा और भाशपा के गोपाल जी ठाकुर से हार गया। इसके पहले अब्दुलबारी सिद्धिकी 2010 के बिहार विधान सबा चुनाओं के बाद विपक्ष के नेता भी रह चुके हैं। जब जेडियो और भाशपा के बिट विभाजन हुआ उसके बाद उन्होंने सरकार छोड़ दी और अधिकारिक रूप से विपक्ष बन गया। अब्दुलबारी सिद्धिकी को सितंबर 2015 में एसोसियेशन के पूरव अधियक्ष विनोत कुमार को हराया उन्होंने जिसके बाद उनको बिहार क्रिकेट एसोसियेशन का अधियक्ष चुना गया। वह बिहार बैडमिंटन संत के प्रमुग भी हैं। उन्हें लालू प्रिसाद यादव का करीबी माना चाता है। वेकरपूरी ठाकूर सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। अब वे लालू के सबसे भरोसे मन लोगों में गिने जाते हैं। आपको बताते चले कि अबदुलवारिस सिद्धिकी बिहार के राजनीती में बड़े नामों में आते हैं। साल 1977 में जनता पार्टी के उम्मीद्वार के तोर पर शुरू की, वेदर भंगा की बहेडा सीट से विधान सबा चुनाओ भी लड़ चुके हैं, जहां उन्होंने कॉंग्रेस के हरियर नात्मिश्र को माद दी थी, जिसके बाद सिद्धिकी को लगतार जीत मिलती गई, फिर उन्होंने 2010 में आरजेडी में नेता प्रतिपक्ष के रूप में पद को समहला, जब 2015 में मागडबंदन की सरकार थी, तब उनको बिहार का वित्मंतरी पद सौपा गया था, जगदानन सिंग ने पद छोड़ने का मन बना लिया है, उनके बाद प्रदेश अध्यक्ष के रूप में अब्दुलबारिस सिद्धिकी के नाम की चर्चा की जा रही है, फिलाल इस खबर में इतना ही,